हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक पचपन की, जो कि तेरह नवंबर के लिए जारी किया गया। यह कक्षा नौ का विज्ञान विषय का कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। हमारा पाठ चल रहा है गुरुत्वाकर्षण और आज हम पढ़ेंगे मुक्त पतन के बारे में। चलिए देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं बच्चों कि ये क्या बताता है, क्या समझाता है। कोई भी वस्तु जो पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंकी जाती है वह एक ऊंचाई तक जाकर पृथ्वी की ओर गिरने लगती है। जब कोई वस्तु केवल पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से गिरती है तो इसी प्रकार के पतन को मुक्त पतन कहते हैं। मुक्त पतन के समय वस्तु की गति दिशा तो समान रहती है, परंतु उसके वेग में लगातार वृद्धि होती है, उस जिसके त्वरण उत्पन्न होता है। मुक्त पतन के दौरान वस्तु द्वारा अनुभव किया गया त्वरण गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है। इसे जी द्वारा दर्शाया जाता है। जी का मात्रक है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो बच्चों, मुक्त पतन क्या है? जब किसी वस्तु को हम ऊपर फेंकते हैं और वो नीचे की तरफ आती है अपने आप बिना किसी सहायता के, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, तो उसे कहते हैं मुक्त पतन। और उस जो त्वरण उसमें होता है, वेग के वेग जो उत्पन्न होता है और उसमें जो त्वरण होता है वस्तु में, वह त्वरण कहलाता है गुरुत्वीय त्वरण। और इसे हम मात्र जी से दर्शाते हैं, स्मॉल जी से, और इसका मात्रक है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। बच्चों चलिए आगे देखते हैं पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के लिए समीकरण। तो इसके लिए समीकरण क्या है बच्चों? तो पहली चीज है, माना कि किसी वस्तु पिंड और पृथ्वी के द्रव्यमान क्रमशः स्मॉल स्मॉल एम और कैपिटल एम है, और पृथ्वी द्वारा वस्तु पिंड पर लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल एफ है। यदि पृथ्वी और वस्तु के बीच की दूरी डी है, तब गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से एफ बराबर होगा कैपिटल जी कैपिटल एम गुणा स्मॉल एम बटे डी स्क्वायर। आगे है, गति के दूसरे नियम के से हम जानते हैं कि वस्तु पर लगाया गया बल परिमाण उसके द्रव्यमान स्मॉल एम तथा त्वरण ए के गुणनफल के बराबर होता है। मुक्त पतन के समय त्वरण ए बराबर होगा जी के। तो दूसरी इक्वेशन होगी बच्चों ये। तो जब हम दोनों एफ को बराबर करेंगे, यानी इस एफ को और इस एफ को बराबर करेंगे, तो मिलेगी ये इक्वेशन, ये वाली। इसमें स्मॉल एम से स्मॉल एम हटा देंगे तो हमारे पास जी बराबर आ जाएगा ये, ये इक्वेशन बच्चों। ये क्या है?
यही कहलाता है गुरुत्वीय त्वरण बच्चों। आगे क्या कहता है बच्चों, यदि वस्तु पृथ्वी की सतह पर अथवा उस सब उसके बहुत निकट है तो दूरी d पृथ्वी की त्रिज्या r के बराबर होगी, तब गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण बल के कारण त्वरण होगा ये g बराबर कैपिटल जी कैपिटल एम बटे आर स्क्वायर बच्चों। ठीक है बच्चों, अब आगे है, पृथ्वी एक समान रूप से गोलाकार नहीं है, इसलिए इसकी त्रिज्या भी ध्रुवों से विषुवत वृत्तों की ओर जाती हुई बढ़ती है। इसके परिणाम स्वरूप जी का मान ध्रुव पर विषुवत वृत्त के वृत्तों से अधिक हो जाता है, तो ध्रुव पर मान अधिक हो जाता है बच्चों। चलिए अब जरा प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, मुक्त पतन को संक्षेप में समझाइए। तो मुक्त पतन क्या है? जब किसी वस्तु को हम ऊपर फेंकते हैं और वो अपने आप यानी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण गिरती है, उसे मुक्त पतन कहते हैं बच्चों। आगे क्या है, गुरुत्व गुरुत्वीय त्वरण किसे कहते हैं, इसका मात्रक क्या है? तो वस्तु पर लगने वाला त्वरण यानी मुक्त पतन के दौरान वस्तु पर लगने वाला त्वरण गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है और इसका एसआई मात्रक है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर बच्चों। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। जी का मान ज्ञात करने का सूत्र परिकलित कीजिए। तो जी का मान ज्ञात करने का सूत्र परिकलित करने के लिए हमें ये दोनों इक्वेशन बनानी है, फिर इससे ये बनेगी बच्चों, जैसा भी बताया हमने आपको, और यही जी का मान परिकलित करेगा बच्चों। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, जी का मान पृथ्वी के विषुवत वृत्तों की अपेक्षा ध्रुवों पर अधिक क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है कि बच्चों कि पृथ्वी एक गोलाकार नहीं अंडाकार है और इसकी त्रिज्या ध्रुव से विषुवत वृत्त की ओर जाते हुए बढ़ती है, जिसके परिणाम स्वरूप जी का मान ध्रुव पर और विषुवत वृत्त से अधिक होता है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये हो गई आपकी worksheet कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.